सिर्फ 40 रुपए में पूरे परिवार के लिए बाजार से सस्ती और बाजार से अच्छी रूफ जलसी आप भी घर पर बना सकते हैं सबसे खास बात इस लस्ती की यह है कि यह बहुती रिच और क्रीमी सी बनकर त्यार होगी और आप इसे घर पर बनाएंगे तो बहुती प्योर और हिल्दी भी होने वाली है और बहुती कम सामान से मिंटो में लस्ती बनकर त्यार हो जाती है गैरंटी है सिर्फ पास्वर में आप इसे बनाकर त्यार कर सकते है और सुबह अगर आप इसे एक ग्लास पी लेंगे तो दिन बर आपका पेट फुल रहेगा सुबह से शाम तक और टेस में तो ये एकदम लाजवाब बन कर त्यार होती है वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखेगा इसे कितना पीना है किस टाइम लेना है इसकी तासीर क्या होती है और इसकी हेल्थ वेनेपिट्स के आए इस सारा मैं वीडियो में बताऊंगी तो वीडियो अची लगे तो इसे लाइक करिएगा और अपने फैमिल और फ्रेंट्स में जरूर से शेयर करिएगा और अगर चैनल पर पहली बार विजिट किया तो इसे एक बार सब्स्राइब जरूर से कर लिजेगा तो चलिए इस मज़ेदार सी रूफचल लशी को बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो कप भर कर दही लिया है तो यह ताजा जमा हुआ अच्छा दही लेंगे घर का जमा हुआ दही भी आप ले सकते हैं तो यह मेरा एक कप धाई सो एमिल का है तो आपर मैंने रोज सीरप यानि रूफजा लिया है यह अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें वरना इसकी भी कर सकते हैं साथ में मैंने फ्रेश क्रीम यानि दूत्यों पर की जो मोटी मलाई होती है उसे मैंने लिया इसे हम गार्णिशिंग में इस्तिमाल करेंगे तो रू पर ले लिया है तो चलिए फटा फट पार्शनटन में बनाते हैं यह जबर्धस इह रूफजार लसी तो इसके लिए सबसे बर्मी में बहुत फायदा करती हैं साथ में आप दूद भी इसमें आड़ कर देंगे अब इसमें जाएगी यहाँ पर शकर जो हमने ली थी तो आप अपने टेस के साथ से कम जादा भी ले सकती है आपर मैंने 120 ग्राम ली है तो इतनी क्वाइडिटी बिल्कुल पर्फेक्ट है इसमें तो यहाँ पर साथ में हम रोज सीरफ जो लिया था उसे भी आइड़ कर देंगे तो रोज सीरफ गर्मिया में बहुत जादा फायदा करता है आपको बहुत प्यास लगती है या फिर गर्मी की वज़े से आपको ठकान लगती है क्रीमी कंजिस्टेंसी की बनकर प्यार होगी टेस्ट में एक दम लाजवाब तो इसको एक बार जरूर से बना कर ट्राय करिएगा और कॉमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर से दीजेगा और मुझे जरूर बताएगा कि आपको नेक्स लस्टी की कौनजी चाहिए तो कि योजादा लस्टी पीने से आपके दात मजबूत होते हैं आपका कशकम कानी फ़सी बूर्बम खताम होता है और ऐसे मुझके इसे हम इसे के उपर एट कर देंगे वाव स्वाव स्वार देखने में कि तरह रहा है ना तो एक बार तो को ट राय करे करना तो बहुत कर आट कर देंगे वाओ सुपर देखने में कितनी ज्यादा टेंटिंग लग रही है न एक बार तो इस लस्टी को ट्राय करना तो बनता है तो बहुत ज्यादा मज़ेदार से हमाई लस्टी बन कर त्यार हो गई है अब उपर से इसके उपर ड्राइफ रूट से गार्निश कर दे तो इसकी तासी ठंडी होती है इसलिए गर्मियों में बहुत जादा फायदा करती है तो उपर से मैंने रूफजा का रोज सीरफ थोड़ा सा डाल दिया है जिससे और भी जादा ये माउथ वाटरिंग लग रही है तो इसे आपने एक ग्लाज फरकर सुबा लेना है या फिर बना कर तियार करेंगे तो बाजार से जाता सस्ती पड़ेंगी और बाजार से चासी रूफी yapıyorsun रही है ये बिलकुल फ्रेश और 40 रुपय में आपके पूरे परिवार के लिए लफजी बन कर तियार हो जाती है 40 रुपए में आपके 4-5 गलास आराम से बन कर त्यार हो जाते हैं और मार्केट में आप इसे जब लेते हैं तो 40 रुपए का आपको एक गलास मिलता है तो 5-6 गलास आप इसको बना कर घर पर त्यार कर सकते हैं और गर्मी में तो लस्टी सिहत का ख़जाना है अगर आप सुबा पी लेंगे तो आपको शाम तक बिल्कुल भूख नहीं लगने वाली है तो आप इस मज़दार सी लस्टी की रसिपी को जरूर से ट्राय करिएगा कॉमेंट सेक्शन में मुझे जरूर से बताएगा कि आपको लस्टी की रसिपी कैसी लगी और अगर अभी तक आपने मेरे फेस्बुक पेज और इस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो नहीं किया तो जल्दी से उसको पहले फॉलो कर लीजे लिंक आपको डिस्टिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो मिलते हैं ऐसी किसी नई मज़ेदार सी रसिपी के साथ तब तक अपना धेज सरा ख्याल रखिएगा दुआ में याद रखिएगा खाईए पीजी मज़े करिए थैंक्स पर वाचिंग दा वीडियो अल्ला हाफिस